तो बच्चो मैं अमीना और ये हमारा दूसरा वीडियो है इस चप्टर का यूनित 10 का जो की गुड़ मैनर्स के बारे में हैं तो हम लोग इस वीडियो में इस चप्टर का एक्सराइज़ को हम लोग कम्प्लीट कर लेंगे पिछले वीडियो में हमने इस पोयम को पढ़ा, समझा और सीखा कि किस तरह से हम लोगों को अपने लाइफ में गुड़ मैनर्स लाने चाहिए है ना बच्चो हमने थाइंक यू बोलना सीखा और हमने सौरी बोलना सीखा प्लीज बोलना सीखा और तो अब बारी आती है कि उस What do you say when you sneeze? आप क्या कहते हैं? अगर आप छीकते हैं, तो क्या कहते है आप? When we sneeze, we say excuse me जब हमें छीक आती है, हम जब छीकते हैं, तब हम excuse me कहते हैं What do you say when someone helps you? आप क्या कहते हैं, जब कोई आपका मदद करे तो क्या कहते हैं बच्चों हम उनको thank you कहते हैं न when someone helps us we say thank you और हमारा फिर तीसरा सवाल है what do you say when you need help आप क्या कहते हैं अगर आपको मदद की जरूरत हो तो क्या कहते हैं please है न when we need help we say please जब हमें मदद की जरूरत होती है तब हम please कहते हैं और ये था हमारा questions का answers अब हमारा next exercise है now let's put tick right और cross wrong तो हम लोग यहाँ पर बहुत सारे sentences देख रहे हैं sentences के सामने कुछ खाली डब्बे हैं यहाँ पर इन खाली डब्बों में हमें यह right यह wrong को भरना है तो यह sentence को हम लोग पहले पढ़ेंगे और देखेंगे कि अगर वो sentence right है तो उसके आगे हम लोग इस डब्बे में right का चिन लगाएंगे अगर वो sentence हमें wrong लगे तो उसके आगे wrong का चिन लगाना है तो पहला sentence है I say good morning to my teacher मैं अपने teacher को good morning कहता हूँ कहते हैं आप तो क्या यह wrong है No, it is right हमें अपने teacher को जब सुबह हम लोग school जाते हैं उस समय good morning कहना चाहिए I say thank you when I push someone तो मैं thank you कहता हूँ अगर मैं किसी को धक्का दे देता हूँ तो क्या यह सही है No, हमें क्या कहना चाहिए Sorry कहना चाहिए है न I take permission before going out मैं बाहर जाने के पहले permission मांगता हूँ आप मांगते हैं कि नहीं बिल्कुल सही, मांगना चाहिए हम अगर अपने क्लास से बाहर जा रहे हैं या फिर अपने घर से बाहर जा रहे हैं तो हमेशा हमें अपने टीचर को अपने पैरंट्स को बता के जाना चाहिए I never wait for my turn मैं कभी भी अपना turn का इंतजार नहीं करता हूँ No, it is totally wrong अगर आप किसी लाइन में खड़े हैं तो आप क्या लाइन को तोड़ते हुए सबसे आगे पहुँच जाएंगे तो क्या ये सही होगा? नहीं, बाकी सभी भी तो लाइन में है ना बच्चो तो इस तरह से हमें अपनी बारी आने का इंतजार करना चाहिए I obey my teachers मैं अपनी teachers की अग्या का पालन करता हूँ सही है ना? बिलकुल सही है हमें हमारे teachers के हमारे parents की अग्या का पालन करना चाहिए और हमारा अगला exercise है Encircle the words which are commonly used in the classroom by your teacher तो आपको यहाँ पर बहुत सारे शब्द दिख रहे होंगे इन शब्दों को आपको गोला करना है चारोर सर्कल बना लेना है वैसे शब्दों को जो शब्द सादातर आपके classroom में यूज होते हैं आपके teacher के द्वारा तो पहला शब्द है fight यानि लड़ाई क्या ये बहुत जादा होता है use कभी कभार बच्चों के बीच में fight हो जाती है लेकिन हमेशा होता है नहीं आप तो अच्छे बच्चे हैं then sleep यानि सोना आप हमेशा क्या classroom में सोते हैं नहीं सोते हैं cook यानि पकाना आप कुछ पकाते हैं classroom में no then play आप खेलते हैं हाँ आप खेलते जरूर हैं तो play यानि एक तो play को हम लोग circle में डाल दिये then jump क्या आप लोग अपने अपने class में jump करते हैं बिलकुल jump करते हैं तो teacher आपको कहते भी होंगे हैं then sit sit यानि बैठना इसका भी इस्तमाल होता है then please please यानि क्रिपया हम लोग कुछ जब हम लोग किसी से कुछ मांगते हैं तो हम लोग please कहते हैं हमें अगर किसी चीज की जरूरत होती है तो please कहके मांगते हैं then thank you यानि धन्यवाद इसका इस्तमाल होता है ना बिलकुल होता है sit down जब teacher क्लास के अंदर आते हैं तो हम लोग खड़े हो करके उनको wish करते हैं फिर वो हमें sit down कहते हैं ना बिलकुल कहते हैं तो इसको भी circle में डाल दिये then stand up तो फिर अगर teacher हमसे कुछ पूछती है तो वो हमें stand up करके खड़े होने के लिए कहते हैं stand up यह भी commonly used होता है then come here यानि जब teacher हमें अपने पास आने को बोलते हैं तब वो क्या कहते हैं come here तो come here भी commonly used होता है then keep quiet keep quiet यानि जब क्लास में बहुत शोर होता है बहुत हला होता है तब teacher क्या कहते हैं keep quiet यानि सब शान्त रहो ये भी ज़्यादातर होता है use then come in अगर हम लोग class के बाहर होते हैं और permission मांग करके अंदर आते हैं तब teacher क्या कहते हैं come in, अंदर आ जाओ then hurry up जब कुछ काम में late होता है तब teacher हमें hurry up कहते हैं hurry up, ये काम फटाफट आप लोग कर लीजे then come on तो ये शब कहके teacher हमें encourage करते हैं है ना कि come on ये काम आप लोग कर सकते हैं तो ये सारे शब्द को हमने circle में डाल दिया जो ज़्यादातर हमारे teacher हमारे classroom में बोलते हैं तो बच्चो इस वीडियो में हमने ये exercises को good manners का exercises को complete कर लिया I hope कि आप लोगों ने अब तक अपने अपने copies में इसी उतार कर click लिया होगा और hopefully कि आप लोगों को ये question answer और ये exercises आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तो ठीक है हम लोग अपने next वीडियो में फिर मिलते हैं क्लिक कर भाम्झड़ और कर दो करquinho कर दो ए्ट्म्रें लोगों को झाल झाल